मनुष्य जीवन के 16 संस्कारों में अंतिम व 16 संस्कार, जिसे अंतिम संस्कार कहा जाता है, शमशान भूमि में बड़े दुख के वातावरण में परिजन अपने प्रिय के पार्थिव पर अंतिम संस्कार कर उसे इस नश्वर जगत से मुक्ति दिलाते हैं। जीते जी जो मिला, जैसा मिला वैसा जीवन व्यतीत कर शांत व निसर्गमय वातावरण में अंतिम संस्कारों ऐसी सभी की अंतिम इच्छा होती है और इसी के लिए सरकारें भी अनेक योजनाओं के तहत शमशान भूमि, दहन घाट और अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराने हेतु लाखों रुपए भी खर्च करते हैं। लेकिन माल कमाओ के चक्कर में थूक पॉलिश कर ठेकेदार और बिचौलिए तय मानकों को धता बताकर कम लागत से ज्यादा कमाई के चक्कर ऐसा काम कर जाते हैं, जिससे स्थानिक प्रशासन, जनप्रतिनिधि और समाज सेवियों की किरकिरी होने लगती है। ऐसा ही वाकया सामने नगर पालिका अंतर्गत आने वाले वार्ड क्रमांक तीन गुजरखेड़ी शमशान घाट में उजागर हो रहा है, जिससे गुजरखेड़ी वासियों में तीव्र रोष उत्पन्न होकर इस शमशान भूमि की सुधारण और रखरखाव हेतु अनेकों निवेदन नगर प्रशासन को देने पर भी कोई पहल होती न देख पूर्व नगर सेवक राजू घूगल और भारतीय जनता पार्टी के तालुका महामंत्री निखिल पोटभरे की पहल पर स्वखर्चे से शमशान भूमि और परिसर की साफ सफाई और अन्य कार्य किए गए। 19 जनवरी 2022 की सुबह से गुजरखेड़ी के उक्त शमशान घाट पर पूर्व नगर सेवक राजू घूगल द्वारा स्वखर्चे से जेसीबी मशीन और मजदूरों के हाथों दहन घाट पर और आसपास पड़े गड्ढे रास्ते और परिसर में उग आए कटीले पेड़ों को निकालने का कार्य शुरू किया, जिसे देख प्रभाग के नागरिकों ने राजू गूगल और निखिल पोटभरे के कार्यों की सराहना की। इस कार्य से शमशान भूमि की वीरानी और बदहाली कुछ हद तक सुधरती दिखाई पड़ रही है। वहीं इस शमशान भूमि पर और भी जो कमियां और सौंदर्यकरण आदि कार्य हेतु नगर प्रशासन से पूरा करने के लिए हर तरह से प्रयास किए जाने की बात पूर्व नगर सेवक राजू घूगल ने कही। पूर्व नगर सेवक राजू घूगल द्वारा किए गए इस पहल की सभी प्रभागवासियों ने सराहना कर उनका आभार माना। INBCN news के लिए सामनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।